Hi all my star triple nine family, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे एंड पॉजिटिव अफर्मेशंस आप लोग देते रहोगे। तो कहीं ना कहीं आज की जो रीडिंग रहेगी ये मेरे इंट्यूशन के बेसिस पर है कि जो मैसेज मुझे मिला है angel की तरफ से या स्पिरिट गाइड्स की तरफ से कि tables tables have been turn for you. ठीक है, आपका समय बदल रहा है या फिर आपका समय बदल गया है। ओके, कुछ वर्ड्स के लिए हो सकता है ये सिचुएशन आपके जीवन में ऑलरेडी है, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारे व्यूवर्स के लिए हो सकता है कि ये समय आपके लिए बदल रहा है गाइस। ठीक है, so tables have been turned for you. ठीक है, सो यहाँ पर मैंने पाइल्स के तौर पर आपके बर्थ डेट्स रखे हैं एंड साथ ही साथ यहाँ पर कुछ ऑप्शंस भी रखा है। ठीक है, ग्रुप नंबर वन में या फिर ग्रुप नंबर ए में ये बर्थ डेट्स हैं। ठीक है, और मैंने ऑप्शन के तौर पे रखा है सिर्फ ए और बी ऑप्शन रखा है। ठीक है, ग्रुप नंबर बी में ये ऑप्शन, ये बर्थ डेट्स हैं। ठीक है, जाहिर सी बात है वहां पर मैंने ऑप्शन के तौर पे बी रखा है। ठीक है, सो जिनको बर्थ डेट्स नहीं पता है आप ग्रुप के हिसाब से ए बी ग्रुप के हिसाब से पाइल को चेकआउट कर सकते हो। सो, यहाँ पर रीडिंग शुरू करने से पहले ना कुछ एनर्जीज भी लेना चाहूंगी मैं गाइस। ठीक है, ये आपकी एनर्जी रहेंगी जो कि मुझे बयां करेगी कि किस सिचुएशन में अभी आप हो। ठीक है, सो ये पाइल नंबर वन है एंड ये पाइल नंबर टू है। ठीक है गाइस, तो let's begin with pile number one. Tables have been turn for you. समय आपके लिए बदल रहा है या फिर बदल गया है। हाय मैं पाइल वन पीपल। सो अगर आपने ये वाले बर्थ डेट्स को पिक किया है, ओके, और अगर आपने ग्रुप ए को चूज करा है, सो ये पाइल वन है, दैट इज ग्रुप ए है। So welcome on your reading. तो आज की जो रीडिंग रहेगी ये मेरे इंट्यूशन के बेसिस पर है कि जहाँ पर मुझे मैसेज मिला है कि tables have been turn for you. ठीक है, समय आपके लिए बदल रहा है या फिर समय आपके लिए ऑलरेडी बदल गया है गाइस। ओके, आपको पॉजिटिवली लेना है हर एक रीडिंग को एंड पॉजिटिव अफर्मेशंस दिया करिए गाइस, जो कि मैं कम्युनिटी सेक्शन पे हर रोज डाला करती हूँ। ठीक है, तो पाइल नंबर वन, कहीं ना कहीं मुझे आपके लिए एनर्जी ऐसी मिल रही है ना कि आप लोग आ, कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हो अपने जीवन में। ठीक है, या फिर आप खुद से रेजोनेट होना चाहते हो। ओके, नए पड़ाव पे आप जाना चाहते हो, नई आ, नया कुछ करना चाहते हो गाइस। ओके, आ, मैं कहूँ तो पुराना पैटर्न को छोड़कर कुछ अलग आप करना चाहते हो जो आपका दिल चाहता है। ओके, या फिर जो आपकी इच्छा हो सकती है, जो आपकी विश हो सकती है, पाइल नंबर वन पीपल। ठीक है, आप लोग काफ़ी मुझे इंट्यूटिव लगते हो। ठीक है, काफ़ी आपकी इंट्यूशन स्ट्रांग हो सकती है बट यही है कि ना आप इमोशनली ड्रेन आउट हो जाते हो किसी भी सिचुएशन को लेकर, ठीक है। एंड दैट्स वाई हो सकता है कि समय आपके फेवर में नहीं रहता है, या फिर आप जो इच्छा करते हो ना वो आपकी डिमांड पूरी नहीं होती है, या फिर मैं कहूँ तो डिलेज आपके जीवन में बहुत ज़्यादा रहता है गाइस, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। आप काफ़ी इंट्यूटिव लोग हो, एंजेलिक प्रोटेक्शन भी प्रोटेक्टेड लोग आप मुझे दिखते हो, ठीक है, डिवाइनली प्रोटेक्टेड लोग हो आप, universe को काफ़ी मानते रहोगे, रिलीजियस हो सकते हो आप लोग, ठीक है। पाइल नंबर वन यही आपकी दिक्कत है कि इंट्यूशन आपकी अच्छी है बट आप अपने अंदर की आवाज़ को सुन नहीं पाते हो, पाइल नंबर वन। एंड यहीं पर आप चूकते हो कि जहाँ पर डिसीजन लेना है वो डिसीजन आप नहीं ले पाते हो, ठीक है। आपके लिए एडवाइस हो सकता है जो कि मुझे साइकिक लेवल पर मैसेजेस चैनल हो रहे गाइस, ठीक है। हालांकि हम विस्तार से देखेंगे आपकी एनर्जी भी यहाँ पर हम देखते हैं कि आपकी एनर्जी क्या है, ठीक है। सो पाइल नंबर वन आपके लिए मैसेज मुझे पहले ही मिला था कि टेबल्स आपके फेवर में है या फिर सिचुएशन आपके फेवर में है। Tables have been turn for you, ठीक है। क्या है क्या नहीं है वो हम विस्तार से यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। So group number one let's reveal करते हैं ये कार्ड जो कि आपकी एनर्जी मुझे बयां करेगा। Okay, group number A people, hmm देखिए स्टार की एनर्जी है, okay, inspiration, fulfilment and faith, okay. Pile number one people, अगर मैं बात करूँ ना तो आपने अब तक अपने जीवन में काफ़ी सारे चीज़ें गवाई है, काफ़ी लॉसेस आपने देखे हुए हैं, चाहे वो प्रोफेशन में हो सकता है, चाहे वो करियर में हो सकता है, जॉब में हो सकता है। मतलब ना मेहनत आपने करे ही बहुत करा है, बहुत करे जा अभी भी कर रहे हो, लेकिन उसका आउटकम आपको प्राप्त नहीं हो रहा है गाइस, ओके। ये आपकी पर्सनल life में भी हो सकता है, रिलेशनशिप में हो सकता है कि आपने सिर्फ दिया ही दिया है एंड इन रिटर्न आपको कुछ मिला नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप universe को जस्टिस मांग रहे हो, या फिर मैं कहूँ तो फेथ से डटकर खड़े हो कि यार ईश्वर कभी ना कभी मेरी मुराद पूरी करेंगे, ठीक है। आप काफ़ी, मैंने कहा था आप लोग काफ़ी एंजेलिक प्रोटेक्टेड लोग हो गाइस, ओके। एंड देखिए यहाँ पर ना स्टार की एनर्जी निकली है, स्टार मतलब ये कॉस्मिक एनर्जीज को दिखाता है, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रांगली आप लोग एक्वेरियस साइन के हो सकते हो, कुंभ राशि के हो सकते हो, ज़रूरी नहीं है, general reading है, लेकिन कहीं ना कहीं हम और भी ज़ोडिएक साइंस देखते हैं यहाँ पर पाइल नंबर वन पीपल। लेकिन ना पाइल वन आपका एक कुछ मोटिव हो सकता है, जीवन का कुछ ध्येय हो सकता है कि आपको उस जगह पर जाना है या फिर उस मुकाम पर जाना है जिसके तहत अभी टेबल्स आपके लिए टर्न हो रहे हैं गाइस। ऑलरेडी यहाँ पर कॉस्मिक एनर्जीज ने आपको आंसर दे दिया है कि कॉस्मिक एनर्जीज, angel, स्टार्स आपके आसपास रहते हैं, आपके इर्द गिर्द रहते हैं, तो आपको बिल्कुल भी मायूस नहीं होना है। जितना आपने कष्ट किया है, परिश्रम किया है, जितना आपने गवाया है, वो कहीं ना कहीं इन रिटर्न आपकी तरफ आ जाएगा, वो भी दुगनी तौर पर। पाइल नंबर वन, तो दुखी नहीं होना है आपको बिल्कुल भी। ये मैसेज आपको दिया जा रहा है because you people are already angelic protected. Pile number one people, ठीक है। यस, काफ़ी कष्ट परिश्रम अभी भी आपके जीवन में है, काफ़ी काफ़ी कठिनाइयों से आप लोग गुजरे हुए हो पाइल नंबर वन। एंड ना आप काफ़ी इमोशनल इमोशनल भी हो गाइस, ओके। इमोशनल मतलब लोग आपसे छल कपट करते हैं, धोखाधड़ी करते हैं, लूटते हैं आपको, ये चाहे कोई अपना आपका अपना ही क्यों ना हो गाइस, ओके। आपकी फ्रेंड सर्कल में भी हो सकता है कि लोग आपको सिर्फ छल कपट करते हैं, लूटते हैं, आपको बैक स्टैबिंग करते हैं, आपके इमोशंस का फ़ायदा उठाते हैं, आपके सॉफ्ट हार्टेड दिल का फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है। आप जैसे सॉफ्ट हार्टेड हो ना, वही कहीं ना कहीं आपका दिक्कत आपकी दिक्कत आ जाती है गाइस। एंड जिस भी चीज़ को आप करना चाहते हो ना, तो वहाँ पर आप थोड़े से कंफ्यूज्ड होते हो कि यार मुझे करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग मौजूद हैं पाइल वन, ठीक है। सो लेट्स सी गाइस, फिर भी यहाँ पर universe बता रहे हैं कि tables have been turn for you. जो आपने यहाँ पर कष्ट कर रहे हो, परिश्रम कर रहे हो, उसका फल, उसका उसका जो भी रिवॉर्ड है वो आपको मिलकर ही रहेगा, वो वेस्ट नहीं होगा गाइस, ओके। अगर यहाँ पर आपने लव में, मैरिज में, शादी में धोखा देख रहे हो या फिर डिलेज हो रहा है, तो वेट करिए, क्योंकि कॉस्मिक एनर्जीज, universe जो है ये आपके लिए काम कर रहे हैं, ओके। आपने जितना यहाँ पर वेटिंग पीरियड देखा है या देख रहे हो, कहीं ना कहीं इसके चलते ही समय आपके लिए बदल रहा है या ऑलरेडी बदल गया है पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है, या ग्रुप नंबर ए पीपल। तो लेट्स सी पाइल वन आपके लिए क्या मैसेजेस, कौन से सिचुएशंस है कि जहाँ पर टेबल्स आपकी तरफ मुड़ गया है, tables have been turn for you pile number one people. क्या सिचुएशंस है पाइल वन आपके लिए, ठीक है। लेट्स सी, हम्म, आपका जो भी कर्म रहेगा ना पाइल वन, वो आपको करते ही जाना है, ओके। आउटकम का इंतजार नहीं करना है या फिर वेट नहीं करना है, आपको सिर्फ हंड्रेड परसेंट देना है। जाहिर सी बात है वो रिटर्न आपको मिलकर ही रहेगा, ओके। universe का लॉ रहता है गाइस, हम जितना देते हैं ना तो वो डबल घूम फिर के हमारे पास आ जाता है, ये आपको भी पता है, ठीक है। Every action has a opposite reaction हम जिसे कहते हैं, ठीक है। ये यूनिवर्सल लॉ रहता है। तो बस आपको अपना कर्म करते जाना है, रिवॉर्ड की अपेक्षा ना करिए, वो अपने आप आपको मिलकर ही रहेगा, ठीक है। चाहे जिसने आपको धोखा दिया है, लीव इट, मूव ऑन करिए, वापस आपको दुगनी तौर पे मिल जाएगा पाइल वन, ठीक है। अच्छा मिलेगा, बेहतर मिलेगा, ओके। तो सिचुएशंस देखते हैं अभी। सो सी यहाँ पर वर्ल्ड की एनर्जी है, ओके। मैंने क्या कहा था गाइस, डेफिनेटली पहली एनर्जी वही निकली आपके लिए। हम्म, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है, Okay, tables have been turn for you. देखिए मैजिशियन की एनर्जी, दो मेजर अरकाना पाइल वन आपके लिए, विच इज मैं कहूँ ना तो लिटरली टेबल्स आपके फेवर में है, टेबल्स आपके लिए टर्न हो चुके हैं, universe ने टर्न किया है गाइज, ठीक है। आप, आप सोच नहीं रहे हो कि ये चीज़ आपके जीवन में होगा, लेकिन आप अनुभव करोगे आगे जाके कि लिटरली आपकी सोच से परे ये चीज़ें होने वाली हैं पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर क्लैरिफाई करते हैं आपके लिए। सी नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, हम्म, हैंगमैन, और वन मोर लेते हैं। You have here three of swords. मैंने जो कुछ कहा ना आपको इस कार्ड ने बता दिया आपको, थ्री ऑफ सोर्ड्स ने। Bottom, bottom of the deck है, it's ten of pentacles, pile number one, ठीक है। या काफ़ी मसले पाइल नंबर वन के life में है गाइस, एंड ऐसे मसले हैं ना, ऐसी दिक्कतें आपके जीवन में हैं कि आप किसी से बयां भी नहीं कर सकते हो, ओके। अंदर ही अंदर काफ़ी आप मेंटली, अ, ड्रेन आउट हो जाते हो, या फिर काफ़ी आप, अ, स्पीचलेस हो जाते हो, या फिर ना आपके जीवन में कुछ राह नहीं मिलती है, मंजिल नहीं मिलती है, सिचुएशंस आपके ज़िंदगी में पॉज रहती हैं, आगे नहीं बढ़ती है। एंड इसके चलते हो सकता है पाइल वन की आप लोग काफ़ी स्ट्रेस में रहते हो, ओके। एंड बर्डन तो है बट कहीं ना कहीं स्ट्रेस मुझे आपके जीवन में दिख रहा है, कॉन्फिडेंस आपका कम हुआ रहेगा, ओके। ब्लॉकेजेस आपके जीवन में आते हैं। सी ब्लॉकेजेस जब आते हैं, जब life की जो गाड़ी एक जगह के जगह पर आके रुक जाती है ना, तो जाहिर सी बात है इंसान, इंसान का नेचर ऐसा होता है ना कि उनका कॉन्फिडेंस ही लो होता है गाइज, ओके। आप चाहे जितने रीडिंग्स करवा लो या फिर जितने आप खुद को ग्रूम अप करने की कोशिश करो, लेकिन ना कहीं ना कहीं ऐसा होता है ना कि हम जब तक हमारे में बदलाव नहीं लाते हैं तब तक चीज़ें बदलती नहीं है गाइज। यही कुछ आपके लिए universe का संकेत है, ओके, या फिर संदेश देना चाहते हैं पाइल नंबर वन पीपल। तो बार बार लोगों ने आपका दिल तोड़ा हुआ है, प्रोफेशन में दिल टूटा हुआ रहेगा, ओके, या फिर पर्सनल life में दिल टूटा हुआ रहेगा। तो लॉट ऑफ मसले मुझे पाइल नंबर वन के रीडिंग में या फिर इन, आपके एनर्जी से मुझे मिल रही है। दैट्स वाई यहाँ पे स्टार की एनर्जी निकली थी गाइस, ओके। आप कहीं ना कहीं दूसरों के लिए स्टार रहोगे, दूसरों की नज़रों में स्टार रहोगे, लेकिन एक्चुअल life में कहीं ना कहीं जो आप भुगत रहे हो ना, वो कोई भी सोच नहीं सकता है पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। यस, पाइल नंबर वन अगर मैं कहूँ ना तो लिटरली आपके जीवन में टेबल्स टर्न हो चुके हैं, ठीक है। वो ऐसे टर्न हुआ है कि जहाँ पर आपकी सारी विश फुलफिलमेंट यहाँ पर होने वाली है, जहाँ पर अभी आप मेंटल स्ट्रेस से गुजर रहे हो गाइस, ठीक है। मेंटल स्ट्रेस आपका कुछ भी हो सकता है, चाहे वो प्रोफेशन, जॉब, करियर, मैरिज, शादी, रिलेशनशिप, आपका करियर, आपका, आपका सैलरी या फिर आपका प्रोजेक्ट रिलेटेड, ओके, आपका बिजनेस रिलेटेड, जो भी, जो भी मेंटल स्ट्रेस है, कहीं ना कहीं वो चीज़ें अभी आपके जीवन में कंप्लीट हो जाएगी इस समय के चलते। ओके, जो चीज़ें अभी तक आपको नहीं मिल रही थी बिकॉज समय का अभाव था गाइस। ओके, जब समय हमारे साथ नहीं होता है ना तो जाहिर है आप सारी चीज़ें करवा लो, कुछ भी नहीं होता है। लेकिन वाकई में आपके जीवन में टेबल्स टर्न होंगे जहाँ पर आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बूस्ट हो जाएगा। ओके, ऐसा बूस्ट होगा कि जहाँ पर आपके सारे प्रेयर्स, आपके सारे मैनिफेस्टेशंस वर्कआउट होने लगेंगे जो अभी आप मांग रहे हो ईश्वर से। ओके, जो भी आप मन्नतें मांग रहे थे कहीं ना कहीं वो सारी विश फुलफिलमेंट मुझे इस समय के चलते दिख रहे हैं, जो समय आपके फेवर में रहेगा या फिर जो समय आपके लिए बदल रहा है गाइस। ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें आप देखोगे कि आपकी तरफ आ रही है गाइस। ओके, बहुत सारी चीज़ें एंड वो बहुत ही तेज़ी से आपकी तरफ आ रही है एंड इसके लिए आपको एक्शन भी लेना है गाइस, क्योंकि मैं समझ सकती हूँ आपके जीवन में जो भी चीज़ें हुई है ना, हो सकता है इस रीडिंग पर भी आपका भरोसा ना रहे, आप सुनने के लिए बस सुन रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं ना आपके जीवन में यह अनुभव करोगे कि समय आपके लिए बदल रहा है गाइस। ओके, बदल गया है या फिर ऑलरेडी बदल रहा है, क्योंकि ना बहुत सारे व्यूवर्स की life में ये सिचुएशन है। ओके, कि जहाँ पर आप बहुत कॉन्फिडेंटली सारी चीज़ें करते थे, एक्साइटेडली सारी चीज़ें करते थे, धड़ाम से सारी चीज़ें एक जगह पे आके रुक गई हैं। ओके, तो अभी आपका कॉन्फिडेंस लेवल टूट गया है, कोई ना, ओके, कोई ना, क्योंकि समय आपके साथ रहेगा। यहाँ पर टेबल्स आपके टर्न होने वाले हैं जहाँ पर आप देखोगे कि तेजी से आपकी तरफ सारी चीज़ें अट्रैक्ट होने लगेंगी। Okay, because you are magician of your life. Okay, आप खुद मैजिशियन हो गाइस एंड एक मैजिकल मोमेंट आप देखोगे अपने जीवन में जब ये टेबल्स टर्न होंगे आपके लिए गाइस। ओके, अचानक से आपने सोचा नहीं होगा कि ये टेबल्स या फिर ये सिचुएशन आपके फेवर में रहेगी। ओके, कोई पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्टेड हो जाएगा, कोई जॉब ऑफर आपको मिल जाएगा, कोई आपको हाथ बढ़ाएगा, कोई आपको बिजनेस ऑफर दे सकता है, या फिर कोई आपको ना तेजी से आपके जीवन में आ सकता है, आपकी शादी फिक्स हो सकती है, आपके दर्द भरे फेस सबको निकाल सकता है, आपका डिप्रेशन लेवल यहाँ पर आप, आपका जा सकता है गाइस। ओके, जो भी आपका स्ट्रेस रहेगा पाइल नंबर वन पीपल, आपके जीवन में मैजिकल मोमेंट आप देखोगे कि जहाँ पर आपका सारा जो स्ट्रेस है ना वो कहीं ना कहीं दूर होता होता जाएगा। कुछ व्यूअर्स के लिए यहाँ पर हेल्थ इश्यूज भी रहेंगे। ओके, तो हेल्थ इश्यूज भी मुझे जाता हुआ दिख रहा है एंड ना जो मेडिकल ट्रीटमेंट अब तक आपके लिए काम नहीं कर रहा था वो मेडिकल ट्रीटमेंट आपके लिए काम करने लगेगा। पाइल नंबर वन पीपल, ये कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज रहेगा गाइस। ओके, हार्ट रिलेटेड बीमारी रहेगी या फिर दिमागी तौर पे कोई बीमारी रहेगी, पैरों के चलते कोई बीमारी रहेगी, स्किन के चलते कोई बीमारी रहेगी, ठीक है, जो भी जो भी ओके आपके हिसाब से आपको लेना है। जो भी आपके हेल्थ इश्यूज रहेंगे कहीं ना कहीं वो मुझे यहाँ पर दूर होता हुआ दिख रहा है। एक रिलीफ, रिलीफ फेज हम बोलते हैं ना, रिलीफ मिलना, पीस मिलना, दिल को सुकून मिलना, ये चीज़ें मुझे आते हुए दिख रही है फॉर पाइल नंबर वन पीपल, जहाँ पर आपका समय आपके फेवर में रहेगा, ठीक है। समय आपके साथ रहेगा पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। एंड दैट्स व्हाई मैंने कहा कि टेबल्स आपके लिए टर्न हो रहे हैं या ऑलरेडी हो चुके हैं गाइस, ओके। ओवरऑल एनर्जी की बात करूँ तो यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। दैट मीन्स आपकी ये बड़ी तौर पे विश फुलफिलमेंट हो सकती है पाइल नंबर वन पीपल, कि जहाँ पर आपको पार्टनर मिले, सच्चा हमसफ़र मिले, फैमिली बॉन्ड आए, घर हो, मकान हो, फिनेंशियल अबंडेंस हो, जॉब में अच्छी सैलरी मिले, बिजनेस आपका अच्छा हो, बिजनेस में ग्रोथ आए, ओके, आपका फैमिली बिजनेस अच्छा हो। तो ओवरऑल चीज़ें मुझे यहाँ पर होते हुए दिख रही हैं for pile number one people, which is overall abundance आपके जीवन में आएगी, ओके। बच्चे के रिलेटेड इश्यूज, मुझे रिलेटेड इश्यूज हल होता हुआ दिख रहा है। बच्चे की किलकारी आप सुनोगे। कपल्स के बीच में अगर तनाव है तो वो कहीं ना कहीं रिकन्सिलेशन मुझे होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। साथ ही साथ अगर आपका प्रॉपर्टी लेने का इरादा है, कुछ एग्रीमेंट आप लोग साइन कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं वो भी मुझे आता हुआ दिख रहा है। सो ओवरऑल चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है या हो जाएगी जब आपके लिए ये टेबल्स टर्न होंगे, ओके। डेफिनेटली टेबल्स आपके लिए टर्न हो रहे हैं एंड दैट्स वाई ये रीडिंग मैं आपके लिए कर रही हूँ गाइज, ओके। बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही अच्छे वाइब्रेशंस आपके जीवन में आ रही है। एंड जैसे कि मैंने कहा गाइस कि अभी आपका, आपके जो जीवन में जो भी लटका हुआ फेज है ना, कहीं ना कहीं वो आपके जीवन से हट जाएगा, okay. And you will be ready, okay. आप वापस रेडी रहोगे, आपका खोया हुआ कॉन्फिडेंस वापस आ जाएगा जब ये टेबल्स आपके लिए टर्न होंगे, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर टाइमिंग गिनाऊं, सी टाइमिंग यहाँ पर ज़रूरी नहीं होता क्योंकि general reading है, ओके। लेकिन यहाँ पर टाइमिंग की बात करूँ तो मुझे छः महीने का टाइमिंग आपके लिए मिला हुआ है, pile number for pile number one and for pile number two. ये ओवरऑल रीडिंग के लिए छः महीने का टाइम है गाइज, ठीक है। सो छः महीने या छः महीने के बीच में ही आप देखोगे कि टेबल्स आपके लिए टर्न हो गए हैं guys, okay. Tables have been turned for you pile number one people, ठीक है। जो भी आपके life में आपने दिया है उससे कई ज़्यादा आपको मिलेगा पाइल नंबर वन पीपल, क्योंकि वर्ल्ड ने आपको बताया गाइस, ओके। वर्ल्ड के एनर्जी ने ही बयां की है, ये कम्प्लीटली आपके जीवन का एक सर्कल है ना, वो पूरा हो जाएगा, चाहे वो किसी भी क्वेश्चन के रिलेटेड हो, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। सारे मसले के रिलेटेड है। एग्जाम्स आप मुझे क्लियर करते हुए दिख रहे हो, मैरिज आपके होते हुए मुझे दिख रही है, ओके। फिनेंशियल अबंडेंस आपकी तरफ आ रही है, जॉब में कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पर आपको जॉब मिल सकती है, लेकिन आपको अपॉर्चुनिटीज गंवाना नहीं है, ओके। आपको नाराज़ नहीं होना है, नाराज़गी एनर्जी से बाहर निकलिए गाइस, एंड आपको एक्शन लेना है।
ओके, सबसे इंपॉर्टेंट पाइल नंबर वन आपको एक्शन लेना है, क्योंकि यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि आपका स्ट्रगल बहुत ज़्यादा है, ठीक है। स्ट्रगल यहाँ पर आपका एक साल हो सकता है, तीन साल हो सकते हैं, इक्कीस साल से हो सकता है, बारह साल, चौबीस साल, चौबीस साल से भी हो सकते हैं गाइस। ओके, दस साल है, आ, उसके बाद मुझे सत्रह साल दिख रहे हैं, सत्रह महीने दिख रहे हैं, दस महीने दिख रहे हैं, आ, कुछ व्यूवर्स तो हो सकते हैं दो साल, एक, एक साल, दो साल, ग्यारह साल, ठीक है, बारह साल मैंने ऑलरेडी आपको कहा है। कुछ व्यूवर्स तेरह साल हो सकते हैं, कुछ व्यूवर्स तो हाल फिलहाल ही आपके जीवन में ये फेजेस आ रहे हैं। ओके, बारह महीने हो गए या फिर बारह दिन हो गए, कुछ मेंटल डिप्रेशन से आप लोग गुजर रहे हो, तो कहीं ना कहीं टेबल्स आपके लिए टर्न हो गए हैं गाइस। ओके, समय आपके लिए बदल गया है, बदल रहा है, ठीक है, as per your energies pile number one people. तो यहाँ पर डेफिनेटली देखते हैं मैसेजेस फ्रॉम एंजल्स कि आपके लिए मैसेज क्या निकलता है पाइल नंबर वन पीपल। आप लोग प्रोटेक्टेड हो गाइस, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। मैंने कहा था कि you people are magician of your life, आप खुद मैजिक क्रिएट कर सकते हो। बस यही है कि आपके पावर को आपको समझना है पाइल वन। अगर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होते हो या डिप्रेशन में जाते हो या फिर बहुत ज़्यादा निगेटिव आप सोचने लगते हो, तो आपके अंदर के पावर को आपको जगाना है। ओके, अगर आप अपने अंदर के पावर को जगाते हो ना, तो सारी चीज़ें आपकी तरफ आकर चिपक जाएगी जो अभी आपके फेवर में नहीं है पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। एंड यस, टेबल्स इसके लिए टर्न हो रहे हैं बिकॉज सारी चीज़ें आपकी तरफ मुड़ जाएगी, क्योंकि आप हो सकता है आपने पावर को आप समझ गए हो। कुछ व्यूवर्स हैं कि ऑलरेडी आप अपने पावर को समझ गए हैं, ठीक है। सो यहाँ से मैसेज लेते हैं पाइल नंबर वन पीपल, आपके लिए क्या निकलता है। Let's see, you have here. Okay, यहाँ पर कार्ड नंबर नाइन है guys. Okay, curious and curious, definitely discovery, enquiry, weirdness and curiosity. Okay, तो आपको रेडी रहना है क्योंकि आपके जीवन में आप जो भी प्लानिंग्स कर रहे हो ना, उसका कहीं ना कहीं तोड़ आपको मिल जाएगा। ओके, काफी लॉट ऑफ वियर्ड थिंग्स आपके जीवन में होंगे जो अब तक आपके जीवन में नहीं हो रहा था। ओके, लॉट ऑफ जो क्यूरियस थे आप लोग कि मुझे ये हासिल होना चाहिए, मुझे वो हासिल होना चाहिए, कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें आपके जीवन में आ जाएगी। एंड जो आपके जीवन में दुख है, दर्द है, तकलीफ है, वो कहीं ना कहीं मिट जाएगा गाइस। ओके, जो ओवर एक्साइटमेंट था ना, जो भी निगेटिविटी थे आपके जीवन में, कहीं ना कहीं वो कट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे नाइन नंबर है, ठीक है। जो आपके लिए बेहतर है, जो आपको आगे तक लेकर जाएगा, जो आपके जीवन में बेहतर कराएगा, वही सिचुएशन अभी आपके जीवन में आएगी। ओके, यहाँ पर काफी सारे यहाँ पे न्यू फेजेस मुझे आते हुए दिख रहे हैं for pile number one people. जब टेबल्स आपके फेवर में रह गए, टेबल आपके लिए टर्न होंगे। Okay, bottom of the deck देखते हैं, you can't go back to yesterday. Okay, definitely आप ऐसा फेज आएगा कि आप रिवाइंड करके नहीं जा सकते गाइज, ओके, क्योंकि अभी आपके जीवन में बहुत ही पॉजिटिव फेज में आप एंटर कर रहे हो, तो वापस आपको रिवाइंड करके पीछे जाना नहीं है। ये आपके लिए एडवाइस है पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। पॉजिटिव रहिए, डेफिनेटली आपके जीवन में पॉजिटिव ही हो रहा है। ये टेबल्स जब आपके फेवर में रहेगा टर्न हो गए पाइल नंबर वन पीपल। या यहाँ पर ना जाते जाते गाइज आपके लिए ना एक बहुत फेवरेबल angel नंबर मैं बता देती हूँ, ये बहुत ज़्यादा आपको दिखेगा, वो है ट्वेल्व ट्वेल्व दिखेगा। ओके, ट्वेल्व ट्वेल्व ये angel number pile number one के लिए बहुत ज़्यादा दिखेगा। Triple one, double one, double one तो दिख रहा है मुझे, टेन टेन भी दिख रहा है, पर ट्वेल्व ट्वेल्व angel नंबर दिख रहते हैं ना, बारह बारह angel नंबर, ये आपको बहुत ज़्यादा दिखेगा पाइल नंबर वन पीपल। तो समझ जाना आपके जीवन में समय जो है ये आपके फेवर में है या आपके लिए बदल गया है पाइल नंबर वन, ठीक है। Yes, tables have been turn for you pile one, and इसके साथ मैं ये रीडिंग एंड करती हूँ। आई होप ये आपसे रेजोनेट ज़रूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all. Hi my pile two people. So अगर आपने ये वाले बर्थ डेट्स को चूज़ करा है, ओके, और अगर आपने ये ग्रुप बी को चूज़ करा है तो ये पाइल नंबर टू है, that is group number B है। And welcome on your reading. आज की जो रीडिंग रहेगी कहीं ना कहीं मेरे इंट्यूशन के बेसिस पर है कि जहाँ पर मेरे एंजल्स और स्पिरिट गाइड्स ने बताया है कि आपके जीवन में समय अभी बदल रहा है या बदल गया है। कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है ऑलरेडी बदल गया है गाइस, ओके। तो tables have been turn for you pile number two people. Let's see, हम डीपली देखते हैं कि क्या सिचुएशन है कि जहाँ पर टेबल्स आपके लिए टर्न हो गए हैं, universe ने करवा दिया है, ठीक है। पाइल नंबर टू, आपकी एनर्जी ना मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग, बोल्ड एंड काफ़ी मेंटली आप लोग प्रिपेयर्ड ऐसा मुझे दिख रहे हो गाइस, ओके। काफ़ी सारी चीज़ों में आप लोग आ, कोशिश कर रहे हो, ट्राई कर रहे हो, लेकिन आप लोग बहुत फोकस्ड हो, मेंटली बहुत स्ट्रांग बन चुके हो, ओके। ये मेंटल स्ट्रेंथ मुझे दिख रहा है कि काफ़ी तजुर्बा आपको मिला हुआ है, सिचुएशन से काफ़ी आप लोग सीख चुके हो, काफ़ी चीज़ों से आप लोग गुजर चुके हो, काफ़ी हार्ट ब्रेक सिचुएशंस आपने देखा हुआ है, काफ़ी लॉसेस आप लोगों ने देखा हुआ है। एंड इसी के चलते पाइल नंबर टू हो सकता है कि अभी की जो एनर्जी है आप लोग काफ़ी बुद्धिमान बन चुके हो, कोई भी सिचुएशन है बहुत ही परख कर चूज करते हो, ठीक है। या फिर मैं कहूँ तो अभी आप धोखे से धोखे से परे रहते हो, कोई आपको हरा नहीं सकता है या, या कोई आपको झुकला नहीं सकता है पाइल नंबर टू पीपल। इस कदर आप एक ऊंची पोजीशन पर हो। ऊंची पोजीशन नहीं, ये माइंडसेट का मुझे दिख रहा है गाइस, माइंडसेट का, माइंडसेट से आप लोग काफ़ी स्ट्रांग बोल्ड बन चुके हो। हाँ, लेकिन कभी कभी ना पाइल नंबर टू आप लोग ना थोड़े से इमोशनल भी बन जाते हो, साथ ही साथ ना जब इमोशन में इंसान रहता है ना तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन लेवल मुझे दिख रहा है पाइल नंबर टू, ओके। कुछ व्यूअर्स की एनर्जी है guys, pile number two viewers बहुत ज़्यादा एग्रेसिव आता है, अंदर से थोड़े से गुस्सा आपका आता है, क्योंकि ना नो डाउट आप लोग मेंटली स्ट्रांग बन चुके हो, लेकिन ना कुछ चीज़ें पाइल टू आपके जीवन में ऐसा है ना की फेवर में नहीं रहता है। एंड तब फिर थोड़े से चिड़चिड़ाहट होती है या फिर ना थोड़े से एग्रेसिवनेस आपका होता है। ओके, मेंटल स्टेज थोड़ा सा हिल जाता है पाइल नंबर टू, आपकी एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है। नो डाउट ये साइकिक लेवल की रीडिंग है तो आपको पॉजिटिवली लेना है pile number two people. Okay, yes, काफ़ी मैं कहूँ ना पाइल नंबर टू आप ऐसे भी बन चुके हो कि लॉट ऑफ ना बाउंड्रीज आसपास लगा चुके हैं। ओके, बाउंड्री लगा चुके हैं, रिजर्व्ड आप लोग बन चुके हो। ओके, जैसे कि मैंने कहा रिजर्व बन चुके हो, साथ ही साथ अभी आप बहुत सारी चीज़ों में बहुत ही बुद्धि से चलते हो, ठीक है, इमोशनली आप ड्रेन आउट नहीं होते हो, ठीक है, इस कदर मुझे एनर्जी पाइल नंबर टू की मिल रही है। इन शॉर्ट कुछ व्यूवर्स हो सकते हैं कि काफ़ी कोल्ड भी बन चुके हैं आप लोग, ठीक है, कोल्ड मतलब इमोशंस नहीं बट कोल्ड आप लोग बन चुके हो पाइल नंबर टू। ओके, काफ़ी स्ट्रांग हो, काफ़ी spiritual लोग हो आप लोग। यस, ये जो भी सिचुएशन मैं बता रही हूँ ना गाइज, आपके अनुभव है, आपके खुद के एक्सपीरियंसेस है, एंड दैट्स वाई आप लोग ना कुछ भी सिचुएशन के लिए, हर एक सिचुएशन के लिए आप लोग बहुत ज़्यादा सोचते हो। ओके, थॉट्स आपके बहुत ज़्यादा चलते हैं पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है, तभी जाके आप उस पर कदम रखते हो, ऐसे नहीं कदम रख रहे हो, ठीक है। सो आपकी एनर्जी देखते हैं pile number two people, let's see, reveal करते हैं एनर्जी क्या है ये। Okay, wow, it's king of fire pile number two, it's inspirational, charismatic and innovative, innovative. Okay, yes, pile number two, मैंने जैसे कि कहा था कि आप लोग आप, आप लोग एक ऐसे मुकाम पर होना या फिर ऐसे मुकाम पर आप जाना चाहते हो कि जहाँ पर आपको कोई छू ना सके, आपको कोई कम्पीट ना कर सके, ठीक है। काफ़ी फायरी लोग आप हो सकते हो, फायर एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही है यहाँ पर। ओके, ज़रूरी नहीं हम कार्ड से भी देखेंगे, लेकिन फायर एनर्जी मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रही है पाइल नंबर टू पीपल। आप लोग ना गाइज ऐसे होना कि कोई भी आप काम ले लेते हो हाथ में तो उसको पूरा करे बगैर आप उसको छोड़ते ही नहीं हो। ओके, मतलब आप लोग काफ़ी डेडिकेटेड लोग हो, ट्रस्टवर्दी लोग हो, आप दूसरों पे भरोसा करते हो या फिर दूसरे आप पर बहुत ही अच्छे से भरोसा कर लेते हैं, लेकिन ना कहीं ना कहीं आपका, आपका कहीं ना कहीं अ, लोग फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है, आपके इनोसेंस का फ़ायदा उठाते हैं, आप, आपके गुड लुक्स का फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है, ये भी हो सकता है यहाँ पर आपके ऊँचे पोजीशन का फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है। ऐसे लोग, लोगों से आपका पल्ला पड़ता है जो आपको बहुत ज़्यादा ड्रेन आउट भी करते हैं गाइस। नो डाउट आप कैरिस्मेटिक हो, नो डाउट आप काफ़ी कॉन्फिडेंट लोग हो, लेकिन कहीं ना कहीं लोग आपको पीछे खींचने की कोशिश करते ही करते हैं, चाहे वो आपके प्रोफेशनल life हो, चाहे वो आपकी पर्सनल life हो, ठीक है। आपको अपने life से रेजोनेट करके लेना है पाइल नंबर टू पीपल। यहाँ पर कुछ व्यूअर्स के लिए सवाल हो सकता है किसी पर्सन को लेकर।
ठीक है, किसी पर्सन को लेकर सवाल हो सकता है गाइस कि आ, ये पर्सन से तो मैं प्यार करती हूँ लेकिन ये मुझे प्यार करता है नहीं करता है। ठीक है, आप किसी के लिए काफ़ी अट्रैक्शन महसूस करते हो लेकिन सामने वाले से हो सकता है कि वो रिस्पॉन्ड नहीं मिल रहा है, वो जवाब नहीं मिल रहा है एंड आप चाहते हो इस पर्सन से शादी हो जाए, मन ही मन आप किसी पर्सन को, किसी पर्सन को आप लोग चाहते हो, या फिर हो सकता है कोई पर्सन आपके लिए अट्रैक्टेड है लेकिन ना समय आपके साथ नहीं है पाइल नंबर टू पीपल। ठीक है, समय का अभाव हो सकता है पाइल नंबर टू। ओके, बट कहीं ना कहीं आप लोग ना गाइज काफ़ी कॉन्फिडेंट लोग हो, काफ़ी फायरी है, फा, फायर एनर्जी है आप में कि आ, मैंने जैसे कि कहा कि ऊंचा पद, ऊंचा मुकाम हासिल करना या पाना ये आपका ड्रीम हो सकता है पाइल टू पीपल। ठीक है, किसी भी मामले में हो गाइज, ये आपका पर्सनल life है, प्रोफेशनल life हो, बिजनेस हो सकता है। कुछ व्यूवर्स यहाँ पर ऑलरेडी किसी टाइप का बिजनेस है, एस्ट्रोलॉजिकल बिजनेस है, अक्कल साइंस में आप लोग हो सकते हो। ठीक है, pile number two, let's see guys यहाँ पर क्या सिचुएशंस है कि जहाँ पर टेबल्स आपके लिए टर्न्ड हो गए हैं। Pile number two people, tables have been turned for you and समय आपके लिए बदल रहा है पाइल नंबर टू। ओके, यस, आप लोग इतने कॉन्फिडेंट हो कि जाहिर सी बात है गाइज समय आपके लिए बदलेगा ही बदलेगा, इसमें कोई शक नहीं है गाइज। ओके, लेट्स सी, लेकिन यहाँ पर हमें एनर्जीज क्या बता रहे हैं वो भी हम चेकआउट करते हैं pile two. Okay, all zodiac signs है गाइज, आपको सिर्फ ज़ोडिएक साइंस पर ही निर्भर नहीं रहना है। आपकी उम्र यहाँ पर ज़्यादा हो सकती है पाइल नंबर टू पीपल। ठीक है, thirty, thirty five plus, forty plus, forty five plus, fifty plus भी मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं पाइल टू। पाइल टू यहाँ पर ना आपके जीवन में कोई पर्सन है जो आपको वॉच कर रहा है गाइस, पता नहीं, बट ये एनर्जी मुझे मिली है एंड uh, हो सकता है पर्सन से आपकी कम्युनिकेशन नहीं है, बातचीत नहीं है, आप किसी में इंटरेस्टेड हो, किसी पर्सन में इंटरेस्टेड हो, किसी रिश्ते में इंटरेस्टेड हो, लेकिन हो सकता है कि समय नहीं आया है। ओके, समय आपके फेवर में नहीं है, लेकिन यहाँ पर कोई आपके एनर्जी से अट्रैक्टेड है पाइल टू। ओके, ये एनर्जी मुझे मिली है। लेट्स सी, यहाँ पर हम फिर भी देखते हैं पाइल नंबर टू क्या सिचुएशंस है। देखिए डेथ की एनर्जी है जो कि मेजर अरकाना है पाइल नंबर टू पीपल। ठीक है, स्कॉर्पियो एनर्जी क्या पर रहोगे, टॉरस होगा, कैप्रिकॉर्न, टू ऑफ पेंटिकल्स है पाइल टू। हम्म, उसके बाद है यहाँ पर फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, yes, fire energy that is Aries Leo Sagittarius आप रहोगे। ठीक है, उसके बाद है यहाँ पर हायरोफेंट की एनर्जी है, दो मेजर अरकाना, टॉरस की एनर्जी है यहाँ पर। ओके, उसके बाद है नाइन ऑफ सोर्ड्स की energy, Gemini Libra Aquarius and one more लेते हैं, it's nine of pentacles, Taurus होगा Capricorn pile two. Okay, bottom of the deck की एनर्जी देखते हैं क्या है pile two. You have your fool की एनर्जी। आपके रीडिंग में थ्री मेजर अरकानाज निकले हैं गाइस। ओके, एंड बहुत ही पावरफुल मेजर अरकानाज है पाइल नंबर टू पीपल।
पाइल टू, यहाँ पर अगर मैं आपके स्ट्रगल्स के बारे में बात करूँ तो आप लोग तेरह साल से स्ट्रगल कर रहे हो, दो साल से, नौ साल से, पाँच साल से, आ, दस साल, ओके, उन्नीस साल, बीस साल, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे यहाँ पर तेरह साल, मैंने कहा तेरह साल, ओके। कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं अठारह साल, ओके, अठारह साल मुझे सुनाई दिया गाइस, ओके, अठारह साल कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं, पच्चीस साल से भी आप लोग स्ट्रगल कर रहे हो अपने life में, ठीक है, दस साल, पच्चीस साल, इस तरीके से आप लोग स्ट्रगल कर रहे हो पाइल टू, ठीक है। आपके जीवन में पाइल नंबर टू अगर मैं बात करूँ ना, वाकई में टेबल्स आपके लिए टर्न हो रहे हैं, ओके, टेबल्स एक्चुअल में टर्न हो चुके हैं, लेकिन ना कुछ व्यूअर्स ना यहाँ पर किसी बदलाव से गुजर रहे हो गाइस, ओके। ये ऐसा शिफ्ट है ना आपके जीवन में कि जो आपको असह्य करता है गाइस, मतलब ना रातों को सोने नहीं देता है, बार बार आप नींद से जगते हो रात में, काफ़ी सोचते हो कि मेरे life में क्या हो रहा है, क्यों मेरे साथ हो रहा है, मैंने किसी का क्या बुरा किया है, क्या मेरे जीवन में हो रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आप हो सकता है काफ़ी लोगों से कंसल्टेशंस ले रहे हो, लेकिन इसका जो जवाब है आपको नहीं मिल रहा है पाइल नंबर टू पीपल। यहाँ पर ऑलरेडी आप लोग अक्ल साइंस से हो सकते हो, मैंने जैसे कि ऑलरेडी बताया था, आप लोग ऑलरेडी हीलर्स हो सकते हो, दूसरों को गाइडेंस देते रहोगे, खुद प्रोफेसर रहोगे, खुद ऊंचे मुकाम पर रहोगे, खुद ऊंचे पोजीशन पर रहोगे, लेकिन आपके जीवन में जो मसले चल रहे हैं ना पाइल टू, कहीं ना कहीं आपको पता नहीं चल रहा है या फिर आपको मालूम ही नहीं कि मेरे जीवन में क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, बिकॉज आपके जीवन में आप लोग बड़े बदलाव से बदलाव से गुजर रहे हो गाइस। एंड ये ऐसा बदलाव है कि जहाँ पर टेबल्स आपके लिए टर्न होंगे, ओके। सो समय आपके लिए बदल रहा है, जो कि आपके life का एक बड़ा शिफ्ट रहेगा पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। जो भी आप किसी फेज से गुजर रहे हो ना, वो कहीं ना कहीं आपके जीवन में, आपके जीवन में जो टाइम है वो फेवर देगा गाइस, ओके, फेवर में रहेगा, ओके। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ना पाइल नंबर टू पीपल कि आप ऐसे बदलाव से गुजर रहे हो कि जहाँ पर आप किसी लेसन से कंप्लीट हो रहे हो गाइस, मतलब किसी लेसन से बाहर निकल रहे हो। ये लेसन कुछ भी हो सकता है, ये लॉस हो सकता है, डिवोर्स हो सकता है, रिलेशनशिप का एंड होना हो सकता है, किसी चीज़ से आपका जीवन एंड हो गया है गाइस, ओके। कोई सिचुएशन है कि जो हाल फिलहाल आपके जीवन में एंड हो चुकी है, हो सकता है ये सिचुएशन काफ़ी लंबे समय से था, दो साल, पाँच साल, तीन साल, चार साल, ओके, एंड ये धड़ाम से, या चार साल, तीन साल, एक साल, ऐसा भी हो सकता है। ये सिचुएशन जॉब भी हो सकता है कि जहाँ पर आपने सोचा नहीं था कि ऐसा होगा, लेकिन ये धड़ाम से एंड हो गया, ओके। तो कहीं ना कहीं वो एंड हुआ है बिकॉज आपके भले के लिए हुआ है गाइस, ये आपको पॉजिटिवली लेना है, क्योंकि हमारे life में जो भी निगेटिव होता है ना तो हम ना बिखर जाते हैं, ठीक है। एंड आपका ये, आपका ये मोटिव हो सकता है, ये गोल हो सकता है कि मुझे ऊंचे मुकाम पर जाना है, एंड आप जब ऊंचाई तक थे तो कहीं ना कहीं चीज़ें एंड हो गई पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। आप, मैंने कहा था आप लोगों का तजुर्बा बहुत ज़्यादा है गाइस, एंड इसी के चलते हो सकता है पाइल नंबर टू पीपल आप थोड़े से डिस्टर्ब हो गए हो, ओके, डिस्टर्ब इस कदर हो कि कहीं ना कहीं स्लीपलेस नाइट्स है आपके पाइल नंबर टू। काफ़ी सोचते हो आप, दिमाग में काफ़ी सारी चीज़ें चलती रहती है, मानो कि उथल पुथल आपके मन में बहुत ज़्यादा उथल पुथल मचती है गाइस। क्या करूँ क्या ना करूँ, मैं किधर जाऊँ, मैं इधर बढ़ूँ या उधर बढ़ूँ। Okay, lot of suicidal thoughts भी आते रहेंगे आपके दिमाग में, आते रहेंगे। सी करते तो नहीं होंगे बट दिमाग में आपके चल रहा है गाइस। ओके, एंड इसके चलते हो सकता है कि हेल्थ इश्यूज भी आपके रहेंगे पाइल नंबर टू पीपल। ठीक है, सी जो भी आपकी सिचुएशन है आपके जीवन की अभी जो एंड हो गई है तो रिलैक्स हो जाइए। ओके, रिलैक्स हो जाइए, क्योंकि जो सिचुएशन एंड हो गई वो आपके भले के लिए, आपके अच्छे के लिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपके लिए लेसन था, वो कहीं ना कहीं कार्मिक फेज था, वो आपके जीवन में आना था, वो आ चुका है। अभी आपके life की जो गाड़ी है वो आगे बढ़ेगी एंड इससे ही आपका जो समय है वो बदल गया है पाइल नंबर टू पीपल। ये आपको ध्यान में रखना है गाइस। ठीक है, डेफिनेटली ये समय इस कदर बदलेगा कि आपके जीवन में सारी चीज़ें आपके फेवर में रहेगी। ओके, बिकॉज यहाँ पे देखिए इन्फिनिट का सिंबल है। ओके, जैसे ये चीज़ें एंड हो गई दैट मीन्स कहीं ना कहीं angel की ब्लेसिंग्स आपकी तरफ आई है एंड डेफिनेटली आप सारे चीज़ें सारे चीज़ों में आप खेलने लगोगे pile number two people. Okay, जब जो अभी आपका जगलिंग फेज है ना, कहीं ना कहीं वो भी एंड हो जाएगा, वो भी खत्म होगा एंड आप लिटरली सारे चीज़ों पर मात कर लोगे पाइल नंबर टू पीपल। जो भी आपके life की सिचुएशन है गाइस, अगर कॉम्पिटिटर्स भी आपके इर्द गिर्द है तो इन कॉम्पिटिटर्स को भी आप फेल करके आगे बढ़ जाओगे। इतनी आप में पावर है, इतनी आपकी क्षमता है गाइस। अगर लोग आपकी बातें नहीं सुन रहे थे, आपको बढ़ावा नहीं दे दिया जा रहा था, आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, आपको रिजेक्ट कर रहे थे, तो आप देखोगे कि जब ये समय आपके लिए बदलेगा तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें भी आपके फेवर में रहेगी, बिकॉज यहाँ पर, पर दिव्य शक्ति का आगमन है आपके जीवन में। आपके गुरु, आपके मेंटोर जो रहेंगे, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, उनका आशीर्वाद, उनकी ब्लेसिंग से ही आपके जीवन में आप लोग सारी चीज़ों पे मात कर लोगे। ठीक है, जाहिर सी बात है, जब गुरु की ब्लेसिंग्स होती है हमारे life में, जब किसी मेंटोर की ब्लेसिंग्स होती है हमारे life में, या फिर माँ बाप का आशीर्वाद होता है, तो बड़े से बड़ा सैलाब भी हमारे लिए छोटा हो जाता है गाइस। ठीक है, वही कुछ पाइल नंबर टू आपके जीवन में होगा। ठीक है, आपके जीवन में मेंटल स्ट्रेस से भी आप लोग बाहर निकलोगे एंड कहीं ना कहीं ये मेंटल स्ट्रेस इस, इस कदर बाहर निकलेगा कि आप कहीं ना कहीं अकेलेपन से सारे चीज़ें गैप कर लोगे गाइस। ओके, फिनेंशियल अबंडेंस आप अपने हिम्मत पर करोगे गाइस, अपने हिम्मत पर। ठीक है, अगर किसी चीज़ में लॉस हो चुका है तो बहुत ज़्यादा ज़रिया आपको मिलेगा कि जहाँ पर फिनेंशियल सक्सेस, जहाँ पर फिनेंशियल सक्सेस आपके कदम चूमेगी।
लॉट ऑफ ग्रोथ आपके जीवन में आएगी, लॉट ऑफ ऐसी अपॉर्चुनिटीज आएंगी कि जहाँ पर मैंने जैसे कहा था कि आपको ऊंचा मुकाम हासिल करना है, तो वही ऊंचा मुकाम आपको universe देंगे जब समय आपके फेवर में रहेगा। पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है, काफ़ी सारे चीज़ों में आप ना हुकूमत करने वाले हो गाइस, काफ़ी सारे चीज़ों में आप नए बिजनेस करते हो मुझे दिख रहे हो, कुछ ऐसा करोगे ना, सोलो वर्क करते हो मुझे दिख रहे हो, मतलब सिंगल सिंगल ही सही लेकिन आप लोग अपने आप में संपूर्ण रहोगे पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ना गाइस, तो आपके दुख भरे दिन अभी बाय बाय हो गए हैं, टाटा बाय बाय आपको करना है उनको, क्योंकि टेबल्स आपके लिए टर्न हो चुके हैं पाइल नंबर टू। एंड इस कदर टर्न हुआ है कि डेफिनेटली ये आपके जीवन का नया आरंभ होगा पाइल टू, ओके, नया आपका आरंभ होगा। आप किसी ऐसे सिचुएशन में कदम डाल रहे हो जहां पर आपकी दुनिया जीरो से स्टार्ट हो गई पाइल टू, ठीक है। मैंने कहा था यहाँ पर कुछ चीज़ें एंड हो गई है, एंड होने दो, ओके। कोई पर्सन जा रहा है जाने दो, कोई रिश्ता नहीं आ रहा है नहीं आने दो, क्योंकि कहीं ना कहीं टेबल्स आपके जीवन में ऐसे टर्न हो गए ना कि लिटरली जो नहीं आ रहा है वो भी आने लगेगा पाइल टू। इतना कॉन्फिडेंट आपको रहना है पाइल टू, ठीक है। यस, यहाँ पर मैं कुछ पॉजिटिव अफर्मेशंस भी कम्युनिटी सेक्शन में डालती हूँ, आप उसको अफर्म करिए गाइस, ठीक है। देखिए फिर आपकी life कैसे चेंज होती है, ठीक है। डेफिनेटली पाइल नंबर टू, आपके गुरुजन, आपके मेंटोर, आपके माँ बाप, आपके angel, आपके इष्ट भगवान के आशीर्वाद से ही, या फिर जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो उनके आशीर्वाद से ही आपके जीवन का नया आरंभ होगा यहाँ पर, क्योंकि tables have been turn for you pile number two, okay. इसका अगर मैं टाइमिंग यहाँ पर गिनाऊं, सी टाइमिंग ज़रूरी नहीं होता है, बट टाइमिंग की अगर बात करूं तो यहाँ पर मुझे छः महीने का टाइम दिख रहा है, okay. For pile one and for pile two छः महीने का टाइम है कि जहाँ पर tables have been turn for you. कुछ व्यूअर्स ऑलरेडी इस सिचुएशन में है जैसे कि मैंने कहा, बट आपको समझ में नहीं आ रहा है गाइस, ओके। तो आप उस सिचुएशन में हो, उस मेंटल स्टेज में हो कि जहाँ पर हो सकता है कि रीडिंग सुनने पर भी इस पर आप भरोसा नहीं करोगे, लेकिन mind my words pile number two, आप काफ़ी सारे चीज़ों में जीत हासिल कर लोगे, ओके, क्योंकि आपका अधिकार है गाइस, ये आरंभ होना आपके जीवन का अधिकार है एंड ये होना है, ओके। काफ़ी सारे लेसन्स आप लोगों ने देखे हुए हैं एंड universe आपको इस मुकाम तक लेकर जाएंगे जो आपका ड्रीम है पाइल टू, बट इससे आपको हटना नहीं है पाइल नंबर टू, कि डटे रहना है, वहां पर ही डटे रहना है जहां पर अभी हो, ओके। गिव अप ना करिए। एंड ना मेंटल स्टेज कभी-कभी आपका ऊपर नीचे होता है, फ्रस्ट्रेशन थोड़ा सा हाई होता है, बट उस पर आपको काबू करना है पाइल नंबर टू, क्योंकि ग्रोथ आपके कदम चूमेगी यहाँ पर, फिनेंशियल सक्सेस आपके कदम चूमेगी जो कि आप अकेले के दम पर करोगे पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। यहाँ पर अब्रॉड जाने के भी चांसेस मुझे दिख रहे हैं, साथ ही साथ गुरु की एंट्री, एंट्री भी मुझे आपके जीवन में आते हुए दिख रही है, अगर आपके life में कोई गुरु नहीं है गाइस, ओके। गुरु की एंट्री मुझे आते हुए दिख रही है पाइल नंबर टू। अगर गुरु है तो आपके जीवन में जो भी आपके लिए सही नहीं था वो आपके गुरुजन हटा देंगे आपके life से। तो आपको पॉजिटिवली लेना है कि मेरे भले के लिए गया है, मेरे भले के लिए मेरे जीवन से हट गया है। क्यों? बिकॉज आपके जीवन में नया आरंभ होना है, इसलिए आप एक नए फेज में एंटर करने वाले हो, इसलिए पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है, इस तरह आपको पॉजिटिवली लेना है गाइज। ओके, यहाँ पर ना मैंने कहा था कोई पर्सन आपके जीवन में है या फिर कोई आप में इंटरेस्ट दिखा रहा है, डेफिनेटली ये पर्सन आपकी life चेंज करेगा पाइल नंबर टू पीपल। ओके, नया पर्सन हो सकता है या फिर कोई पुराना ही आएगा बट नए वर्जन में आएगा, ठीक है, जो आपको अभी भाव नहीं दे रहा था। लेकिन आप जब अपने पावर में रहोगे ना पाइल टू, देखिए फिर सारे चीज़ें जो आपको धुतकार रहे थे, सॉरी टू से गाइस, जो आपको मना कर रहे थे, जो रिजेक्ट कर रहे थे, कहीं ना कहीं वो लोग आपके जीवन में आएंगे जब आप इस एनर्जी में रहोगे। ओके, जब आप उस एनर्जी में रहोगे, मतलब ना मैं किसके बारे में नहीं सोचती हूँ, मैं और मेरा ईश्वर। ओके, इस, इस तरह इस एनर्जी में रहोगे ना, डेफिनेटली ये सारे चीज़ें अट्रैक्ट हो जाएगी पाइल टू। ये पर्सन ऐसा अट्रैक्ट होगा ना कि वो आपके साथ शादी भी कर लेगा पाइल टू, ठीक है। या जॉब मिलता हुआ मुझे दिख रहा है गाइस, हाई पोजीशन मुझे मिलता हुआ दिख रहा है आपके लिए जब ये टेबल्स आपके लिए टर्न हो गए। Okay, so tables have been turn for you pile number two people. चाहे कितने कॉम्पिटिटर्स हो आपके जीवन में, चाहे कितने ब्लॉकेजेस आपके जीवन में हो पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। सो यहाँ से कुछ मैसेजेस लेते हैं पाइल टू आपके लिए। लेट्स सी पाइल नंबर टू के लिए। इन्वेस्टिगेट, आपको मैसेज दिया जा रहा है इन्वेस्टिगेट करिए। Okay, look closely, ask questions and think before. Okay, तो यहाँ पर कुछ भी चीज़ भी चीज़ करने से पहले आपको इन्वेस्टिगेशन करनी है गाइस, उसमें उसके बारे में आपको जानकारी निकालनी है। ओके, यहाँ पर कहा जा रहा है कि लुक क्लोजली, आपको बहुत रिसर्च करना है, आपको क्लोजली वेरीफाई करना है किसी पर्सन को, किसी सिचुएशन को, जितना हो सके उतना प्रश्न करिए, क्वेश्चंस करिए एंड थिंक बिफोर एक्टिंग। तो कुछ भी काम करने से पहले, उस पर कदम रखने से पहले आपको सोचना है, दोबारा दस बार सोचिए तभी जाके आपको एक्शन लेना है। दैट्स वाई यहाँ पर फूल की एनर्जी, फूल भी यही बता रहा है नया आरंभ है लेकिन इसमें गड्ढे रहेंगे, इसमें प्रॉब्लम्स रहेंगी, प्रॉब्लम्स रहेंगे, लेकिन आपको उस मोड़ से हटना नहीं है, ठीक है। सो नया मार्ग है, नया आरंभ है, तो थोड़े से प्रॉब्लम्स तो रहेंगी लेकिन आपको मार्ग नहीं बदलना है गाइस। ओके, बहुत सोचना है तभी जाके आपको एक्ट करना है। बॉटम ऑफ द डेक देखिए, forget who are you, okay, who you are, okay, conditioning falls away, memory no longer defines you. तो आपको भूलना है कि आप कौन हो, ओके, आपकी नेगेटिव एनर्जी को आपको भूलना है गाइस, तभी जाके आप नई चीज़ों पे आराम कर सकते हो, नई चीज़ों पे आप लोग काम कर सकते हो, ठीक है। Definitely tables have turn for you pile number two, and आपका अच्छा समय आ गया है या ऑलरेडी कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं इस अच्छे समय में है।
जो आपके लिए समय आ गया है गाइस, ठीक है, जो आपके लिए पॉजिटिव रहेगा एंड पॉजिटिव आउटकम ही लेकर आएगा, जो आपके जो आपके जीवन का एक नया फेज रहेगा गाइस, पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। बट आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, पॉजिटिव रहिए गाइस, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें एंड होगी, एंड होगी आपके जीवन में, जो कि आपके अच्छे के लिए है, आपके भले के लिए है। रिपीटेटिव वर्ड्स है, that means it's underline for you pile number two people, ठीक है। यहाँ पर angel नंबर्स आपको बहुत ज़्यादा दिखेंगे, वो है ट्रिपल नाइन angel नंबर आपको दिखेगा, ट्रिपल फाइव angel नंबर आपको दिखेगा गाइस, ओके। ये दो angel नंबर आपको काफ़ी ज़्यादा दिखेंगे, triple nine and triple five आपको ज़्यादा दिखेगा, साथ ही साथ चौदह चौदह आपको angel नंबर ज़्यादा दिखेंगे, ठीक है। सो यस, ये थी आपके लिए reading pile number two. Tables have been turn for you. इसी के साथ मैं रीडिंग एंड करती हूँ। आई होप ये आपसे रेजोनेट ज़रूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.